तो हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आप लोगों को एक बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ा रहा हूँ। और जो स्टूडेंट्स के सामने एक समस्या आती है, वो लोग पूरी geography पढ़ लेते हैं, मगर उनको Ocean और sea में अंतर पता नहीं होता है। तो आज मैं आप लोगों का ये डाउट क्लियर कर रहा हूँ कि Ocean और sea में क्या डिफरेंस होता है। तो देखिए, ये जितने भी महाद्वीप आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं और इसके जो तट हैं, ये सब यहाँ पर आप देखोगे North Atlantic Ocean, South Atlantic Ocean, Indian Ocean, Pacific Ocean, ये सारे ओशंस हैं। तो देखिए, महासागर के जो तटीय भाग होते हैं, यानी इस महासागर, ये जैसे नॉर्थ अटलांटिक Ocean है, ये साउथ अटलांटिक Ocean है, तो ये जो नॉर्थ साउथ अटलांटिक Ocean की जो ये वाले तटीय हिस्से हैं, यानी जो बाउंड्रीज महाद्वीपों को टच कर रही हैं इन महासागरों की, वो क्या कहलाते हैं? वो सागर कहलाते हैं। ठीक है, और जो महाद्वीप के तटीय भाग है, यानी अगर हम ये पूरे के पूरे इस हिस्से को ले लें, तो ये इसका जो पूरा तट है ये क्या कहलाएगा? ये महासागर कहलाएगा। मगर अगर हम इस हिस्से की बात करें या इस हिस्से की बात करें तो ये सारे के सारे क्या होते हैं? ये सारे के सारे सागर कहलाते हैं। यानी महासागर के तटीय भाग क्या कहलाते हैं? सागर कहलाते हैं, और महाद्वीपों के तटीय भाग महासागर कहलाते हैं। ठीक है, तो इसके बाद जो मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा वो बे और गल्फ में क्या डिफरेंस होता है इसके बारे में आपको बताऊंगा। Thank you.